मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन टॉप 10 एथलीट्स की जो कि इस बार Paris Olympics 2024 में Qualify करने से चूक गए किसी ना किसी कारण की वजह से। और उन्हीं 10 खिलाड़ियों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन से ऐसे 10 टॉप खिलाड़ी हैं और किन कारणों की वजह से वो Paris Olympics में भारत को रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे और वो इस मौके से चूक गए हैं। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले खिलाड़ी रहने वाले हैं भारतीय लॉन्ग जंपर मुरली श्रीशंकर। जी हाँ, कॉमनवेल्थ गेम्स और एशियन गेम्स के silver medallist Murali Sreeshankar Paris Olympics में भारत को रिप्रेजेंट करते हुए नहीं नजर आने वाले हैं। और इसका कारण जो सामने है वो यही है कि इंजरी की वजह से। जी हाँ, ट्रेनिंग के दौरान मुरली श्रीशंकर इंजर्ड हो गए थे, जिसकी वजह से वो पेरिस को मिस करते हुए नजर आएंगे। हालांकि उन्होंने Paris Olympics के लिए ऑलरेडी Qualify कर लिया था, जो क्वालिफिकेशन मार्क था उसको उन्होंने क्रॉस करते हुए अपनी जगह वहां पर बुक कर ली थी, लेकिन इस इंजरी की वजह से अब वो पेरिस में नहीं नजर आएंगे और लॉन्ग जंप के अंदर भारत की तरफ से एकमात्र एथलीट रहने वाले हैं जैस्मिन ऑल्ड्रिन। अब बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की ओर जो कि रहने वाले हैं Indian triple jumper eldhose Paul. जी हाँ, कॉमनवेल्थ गेम्स के गोल्ड मेडलिस्ट एल्डोस पॉल भी सिमिलर रीजन यानी कि इंजरी की वजह से ही Paris Olympics को मिस करते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं तो उनके हील बोन फ्रैक्चर की वजह से उन्होंने Paris Olympics के जो क्वालिफाइंग टूर्नामेंट्स थे, इवेंट्स थे, वो उसमें कम्पीट नहीं कर पाए, उसमें उन्होंने हिस्सा नहीं लिया और जिसकी वजह से और जो Paris Olympics है वो उसको मिस करते हुए नजर आएंगे। बढ़ते हैं तीसरे खिलाड़ी की ओर, तो वो रहने वाले हैं भारतीय रेसलर bajrangpunia। जी हाँ, स्पेशली रेसलिंग के अंदर काफ़ी ऐसे नाम हैं, काफ़ी ऐसे चेहरे हैं जिनके उम्मीद की जा रही थी कि वो Paris Olympics में हमें नज़र आएंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली किसी न किसी रीज़न की वजह से वो हमें नहीं दिखाई देने वाले हैं। जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे टोक्यो Olympics के ब्रॉन्ज मेडलिस्ट bajrangpunia की, जो कि 65 केजी कैटेगरी में कम्पीट करते हुए हमें नज़र आते हैं। बात करते हैं bajrangpunia की, तो एशियन ओलंपिक क्वालिफायर्स के सिलेक्शन ट्रायल्स में जो कि इस साल मार्च में हुए थे, वहां पर उन्हें 65 किलो के सेमीफाइनल्स में 1-9 से हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद वो Paris Olympics के लिए नहीं Qualify कर पाए। और साथ ही एक और बड़ा झटका मिला जब वर्ल्ड, अ, जब रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने ये फैसला लिया कि वो एशियन ओलंपिक क्वालिफायर्स के सेक्शन, अ, सिलेक्शन ट्रायल के बाद दोबारा से कोई और ट्रायल्स नहीं कराएंगे, जिसकी वजह से bajrangpunia का Paris Olympics में जाने का सपना टूट गया।
कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिला रवि कुमार दहिया के साथ भी। 57 केजी कैटेगरी में टोक्यो Olympics में सिल्वर मेडल जीतने वाले रवि कुमार दहिया भी कुछ इसी सिमिलर रीज़न की वजह से पेरिस को मिस करते हुए नजर आएंगे। सिलेक्शन ट्रायल जैसे कि मैंने बताया जो कि मार्च में हुए थे, वहाँ पर उन्हें हार मिली। काफ़ी लंबे समय के बाद वो इंजरी से वापसी कर रहे थे, जिसकी वजह से वो अपना फुल पोटेंशियल में वहाँ पे कम्पीट नहीं कर पाए और उन्हें हार का सामना करना पड़ा। और जिसके बाद जब डब्ल्यू एफ I ने ये फैसला लिया कि दोबारा से सिलेक्शन ट्रायल्स नहीं होंगे, तो इसी के साथ वो भी पेरिस में अब नहीं दिखेंगे और उनकी जगह 57 केजी कैटेगरी के अंदर हमें एकमात्र भारतीय रेसलर, मेन भारतीय रेसलर जो नज़र आने वाले हैं वो रहेंगे अमन शेरावत। और हम उम्मीद करेंगे कि अमन शेरावत ज़रूर Paris Olympics में एक मेडल जीतने में कामयाब रहें। अब बढ़ते हैं पांचवें ऐसे एथलीट की ओर जो कि हमें Paris Olympics में नहीं नजर आएंगे। हम उनको एथलीट तो नहीं कहेंगे बल्कि टीम कहेंगे। हम बात कर रहे हैं विमेंस हॉकी टीम की। जी हाँ, टोक्यो Olympics के अंदर हिस्टोरिक फोर्थ पोजीशन फिनिश करने के बाद भारतीय विमेंस हॉकी टीम हमें खेलती हुई नजर आई एशियन गेम्स के अंदर, जहां पर वो गोल्ड जीतने से चूक गई, जिसके बाद उनके पास Olympics के अंदर Qualify करने का एकमात्र मौका बचा था Olympic qualifiers, F I H Olympic qualifiers, जहां पर उन्हें टॉप थ्री में फिनिश करना था अगर वो Paris Olympics में अपना स्पॉट सिक्योर करना चाहते थे। लेकिन वहां पर भी इंडियन विमेंस टीम को काफ़ी झटका लगा, क्योंकि शुरुआत में तो वो टॉप टू स्पॉट से बाहर हो ही गए थे, लेकिन उसके बाद जब थर्ड और फोर्थ पोजीशन का मैच था तो भारत जापान के खिलाफ हमें खेलता हुआ नजर आया, जहां पर उन्हें ज़ीरो एक से हार का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से इंडियन हॉकी टीम का जो Paris Olympics में कम्पीट करने का सपना है वो वहीं पर ही टूट गया। और इसी के साथ इस बार हमें सिर्फ और सिर्फ इंडियन मेंस टीम नज़र आएगी, विमेंस टीम इस बार हमें Paris Olympics में नहीं दिखने वाली है। अब बढ़ते हैं अगले नाम की ओर जो कि रहने वाले हैं हमारे छठे खिलाड़ी, और वो रहेंगी भारतीय विमेन बॉक्सर नीतू घंघस। जी हाँ, बात करते हैं नीतू घंघस की, वर्ल्ड चैंपियन और उसके साथ साथ कॉमनवेल्थ गेम्स की गोल्ड मेडलिस्ट नीतू घंघस भी हमें Paris Olympics में नहीं नज़र आने वाली है। नीतू घंघस जो कि नॉर्मली 48 केजी कैटेगरी में कम्पीट करती है, लेकिन ये जो वेट कैटेगरी है Olympics में ये वेट कैटेगरी नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें 54 केजी कैटेगरी में शिफ्ट होना पड़ा और 54 केजी कैटेगरी के अंदर उन्हें प्रीति पवार से हार का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से वो Paris Olympics में जगह नहीं बना पाई और इस वेट कैटेगरी के अंदर प्रीति पवार इंडिया को रिप्रेजेंट करती हुई नजर आएंगी।
बढ़ते हैं उसके बाद अपने सातवें नाम की ओर, जो कि रहने वाली है भारतीय फेंसर भवानी देवी। भवानी देवी जो कि टोक्यो Olympics में Qualify करने वाली पहली महिला फेंसर बनी थी और एकमात्र फेंसर थी, लेकिन इस बार फेंसिंग इवेंट के अंदर भारत की तरफ से कोई भी खिलाड़ी हमें नहीं नजर आने वाला है। भवानी देवी की बात करते हैं तो जितने भी ओलंपिक क्वालिफाइंग टूर्नामेंट्स इवेंट्स थे वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जीतने वाले को, जो कि फर्स्ट पोजीशन पर फिनिश करने वाला है, यानी कि उस टूर्नामेंट को अपनी इवेंट के अंदर जो जीतने वाला एथलीट था सिर्फ वो ही Paris Olympics के लिए अपना कोटा सिक्योर कर पाता। लेकिन ऐसा किसी भी टूर्नामेंट में नहीं हुआ जहां पर Bhavani Devi Olympic qualifying tournaments की हम बात कर रहे हैं, जहां पर भवानी देवी ने वो टूर्नामेंट जीता हो, जिसकी वजह से वो Paris Olympics में हमें नहीं नज़र आएंगे और फेंसिंग में भी कोई भी फेंसर हमें नहीं दिखने वाला है। अब बढ़ते हैं अपने आठवें नाम की ओर, जो कि रहने वाली हैं भारतीय लॉन्ग जंपर शैली सिंह। जी हाँ, एक लॉन्ग जंप के अंदर भारत की तरफ से एक उभरता हुआ नाम शैली सिंह भी Paris Olympics में अपनी जगह नहीं बना पाई। शैली सिंह की बात करते हैं जिनकी नज़र थी कि वर्ल्ड जो रैंकिंग है उसके कोटे के आधार पर वो Paris Olympics के लिए Qualify कर जाएंगी, लेकिन करीबन करीबन 15 पॉइंट्स के कमी से वो Paris Olympics में Qualify नहीं कर पाई। वहीं बात करते हैं शैली सिंह की, तो उन्होंने 10 आउटडोर टूर्नामेंट्स के अंदर compete किया, लेकिन वो भी काफ़ी नहीं हुए उन्हें पेरिस के अंदर ले जाने में, और इसी की वजह से शैली भी हमें इस बार नहीं नज़र आएंगी। अब बढ़ते हैं अपने नौवें नाम की ओर, जो कि रहने वाले हैं फॉर्मर वर्ल्ड नंबर वन भारतीय शटलर किडम्बी श्रीकांत। जी हाँ, ऐसा दूसरी बार, लगातार दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि किडम्बी श्रीकांत Olympics के अंदर Qualify करने में नहीं कामयाब हो पाए हैं। इससे पहले टोक्यो Olympics में भी वो नहीं Qualify कर पाए थे और अब पेरिस में भी सेम ही उन्हें चीज़ का सामना करना पड़ रहा है। किडम्बी श्रीकांत जिन्होंने करीबन 11 BWF world tour tournaments में से 10 टूर्नामेंट्स ऐसे रहे जिसमें वो फर्स्ट या फिर सेकंड राउंड में ही बाहर हो गए, जिसका काफ़ी ज़्यादा फ़र्क उनकी वर्ल्ड रैंकिंग्स पे पड़ा और टॉप 16 के बाहर उनकी रैंकिंग्स आ रही थी। लेकिन अगर वो टॉप 16 के अंदर भी होते, उन्हें कम से कम टॉप 13 में तो आना ही पड़ता, क्योंकि लक्ष्य सेन की वर्ल्ड रैंकिंग फ़िलहाल जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो वर्ल्ड नंबर 13 स्पॉट पर है। तो अगर एच एस प्रणॉय के साथ किडम्बी Qualify करना चाहते तो उन्हें कम से कम वर्ल्ड नंबर 13 स्पॉट को अपने नाम करना पड़ता और उसके बाद ही वो पेरिस के लिए Qualify कर पाते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और इसी के साथ किडम्बी श्रीकांत इस बार भी हमें Olympics के अंदर नहीं नज़र आएंगे।
अब बढ़ते हैं दसवें और आखिरी नाम की ओर, जो कि रहने वाले हैं भारतीय rifle shooter Rudrankksh Patil. Former world number one shooter जिन्होंने एशियन गेम्स के अंदर वर्ल्ड रिकॉर्ड भी ब्रेक किया था और उसके अलावा 2022 वर्ल्ड चैंपियनशिप और 2023 वर्ल्ड कप के अंदर गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। वो भी Paris Olympics के अंदर शूटिंग स्क्वाड का हिस्सा नहीं बन पाए। ऐसा कोई सॉलिड रीज़न नहीं है सामने कि क्यों वो स्क्वाड में शामिल नहीं किए गए। सिर्फ और सिर्फ ये नाम ही सामने है कि रुद्रांश पाटिल भी शूटिंग स्क्वाड में, शूटिंग कंटिजेंट में कंटिजेंट में अपना नाम नहीं उनका दर्ज हुआ और इसी की वजह से वो Paris Olympics के अंदर Qualify नहीं कर पाए हैं। तो ये थे हमारी तरफ से टॉप 10 ऐसे खिलाड़ी जो कि इस बार Paris Olympics में हमें नहीं नज़र आएंगे। बाकी इसके अलावा और भी काफ़ी खिलाड़ी हैं जो कि नामी चेहरे हैं जो कि हमें इस बार नहीं नज़र आएंगे, जिन जैसे कि अगर हम बात करें deepakpunia है, उनके अलावा भारतीय बॉक्सर शिवा थापा है, उसके अलावा और शूटर भी है जिसमें अखिल श्योरान है, और बात करते हैं तो दीपा कर्माकर है, प्रणति नायक है। तो काफ़ी सारे और ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि इस बार पेरिस में नहीं नज़र आएंगे, लेकिन हमने अपनी तरफ से कोशिश करी है टॉप 10 नाम की। बाकी आप कमेंट्स में ज़रूर हमें बता सकते हैं जो आपको लगता है कि टॉप ऐसा खिलाड़ी जो कि इस बार Paris Olympics में हमें नहीं नज़र आएगा। तो चलिए फिर आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी Paris Olympics से जुड़ी हर खबर जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.